इरान युद की टेंशन के बीच तुर्की के राश्वपती ने नेतनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनन की तरफ से हेजबुल्वा द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कब्रें यहाँ पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है और आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से खाड़ी में खेमें बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पावफुल ग्रूप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुर्की नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुर्की के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वर्ड जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा अपिशन तस्वीरों में है तेहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साध लिया है क्या खाड़ी के सभी पावरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने एरान के विदेश मंतरी से war tension कम करने का वादा भी किया है सौधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाड़ी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वज़े ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ल्ड में फूट डाल कर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है इसराइल मेज जालिम इग ये अंचेल लॉटी कि आव ये आ движे में जालिमी आपिर आ होगा काल्दर गाल्टरिक। की गारेंटी नहीं है मैं इस वक्त इसराइल लेबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पर एक बजे एक साथ कई दर्जन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुक्सान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इस बुल्ला ने नेतनियाहू आर्मी के बड़े आफिसर को मार कर दहला दिया है इसराइल पोसिस की आलन ब्रिगेट की 5030 बटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे गए हैं 37 साल के मेजर गनिजाते लिबनान में हिजबुल्ला के किलाब जमीनी हमले में मारे गए हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है। अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले हैं। इसराइल के बारूट से पाड़ दिया। उसको देखने आ रहे हैं। एतामली के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मौहम्मद हैदर को भी सैन्ने ऑपरेशन का जिम्मा सौपा गया है। वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत की बाद हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम कासिम को बनाये गया है। नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी। लेकिन अमेरिका के रहते ये मुम्किन नजर नहीं आ रहा है। सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या। कैई देशों के भूते की बात नहीं। ब्राउन युनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं। देके हत्यारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोफ खाने के गोले, तोफों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बंब शामिल हैं। इसराइल के लडाकू जैट हों या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे हैं। इसराइल को एमेरजंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है। यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ। अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में हैं, हर तरफ से हैं, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहुबल हो, चाहे आटम बम हो, इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सूपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा। अमेरिका की यही गारंटी नितन्याहू को सभी दुश्मनों से भिढ़ने की पावर देती है। सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूद दूनों के लिए जरूरी भी है। वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जै से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचैन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है। अब लगभग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है। इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइलें दाख कर दुनिया को चौका दिया हो। लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। पती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं। इधर इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है। जिसने पूरे मिडली इस्ट में हलकम मचा कर रख दिया है। दावा किया जा रहा है कि इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उड़ गई है। जरा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने क्या कहा है। जरालेंट का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है। सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है। जरा भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि एरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है। दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आय भुकम और परमानु वंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है। इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बादचीत के दोरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब एरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा। इसलिए बाइडन पर दबाओ बना चुका है कि वो इरान के परमानु ठिकानों को दबाद नहीं करेगा। लेकिन जब से अमेरिका को कूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियार में एटमी परिक्षन ही किया है। तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके आटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है। ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं। अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था। इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया। भुकम का केंद्र कतित तौर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के गरीब था। इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिकिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है। ऐसे अब दावे किया रहे हैं। भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है। दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनर्जी प्लांट के करीब था। बुकम के दोरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती हैं। ये लहरे वैसी नहीं थी, ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है। इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और वग्ञानिक ये दावा कर रहा है कि इरान ने परमानू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुन्दर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइबर सॉनिक मिसाइल पते बन और पते टू ने इसराइली सहने ठिकानों को काफी नुकसान पहुचाया था उस वक्त इसराइल का ये डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाईलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाईल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जर्द देगे इसराइल डिफेंस पोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बातचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके लावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉफ कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित्थ किया था खबरे ये भी है कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मुताबक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल इरान को तबह कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली इस्ट में सूपर पावर बन जाएगा